mutual funds में एक रूल होता है, या इक्विटी इन्वेस्टमेंट की बात करें या फिर सीधा समझ लो इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं, एक रूल होता है 15 15 15 का। पंद्रह हज़ार रुपये हर महीने पंद्रह साल तक इन्वेस्ट करते हो, उस पर पंद्रह परसेंट का रिटर्न एनुअलाइज्ड मिल जाता है कंपाउंडेड, तो आपका पंद्रह सालों में वन करोड़ का कॉर्पस तैयार हो जाता है। चाहे कहीं पे भी इन्वेस्ट करो, पंद्रह हज़ार इन्वेस्टमेंट जाना चाहिए, पंद्रह सालों तक हर महीने जाना चाहिए और पंद्रह परसेंट का रिटर्न उस पर कंपाउंडेड मिल जाना चाहिए, एक करोड़ हो जाता है। लेकिन अगर पंद्रह परसेंट का रिटर्न ना मिले तो, अगर बारह परसेंट का ही रिटर्न मिले तो, अगर मैं सिर्फ इंडेक्स में इन्वेस्ट करना चाहता हूँ और मुझे बारह परसेंट का ही रिटर्न मिले, तो यहाँ पे भी एक रूल होता है जिसको हम कहते हैं एट फोर थ्री रूल। यहाँ पे रूल हमें ये कहता है कि अगर पंद्रह परसेंट का रिटर्न हमें नहीं मिला, अगर हमें बारह परसेंट, ट्वेल्व परसेंट का ही रिटर्न हमारे इन्वेस्टमेंट पे कंपाउंडेड मिल जाता है और यहाँ पे हम इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये मतलब twenty one thousand two hundred fifty rupees हर महीने, या तो हर महीने खुद से लमसम करते रहें या फिर एस I P set करके छोड़ दें। वहाँ पे पंद्रह हज़ार हर महीने इन्वेस्ट करना था, पंद्रह परसेंट रिटर्न मिल रहा था, यहाँ पे तीन परसेंट कम बारह परसेंट रिटर्न मिल रहा है, तो हमें इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये इन्वेस्ट करना पड़ रहा है। तो ऐसे में एट फोर थ्री का पहला एट जो होता है, तो ये जो एस I P जा रही है, पहले आठ साल में आपका थर्टी थ्री लाख रुपीज़ के आसपास जमा होगा, thirty three point three three lakh rupees के आसपास। आठ साल लग जाएंगे सिर्फ तैंतीस लाख रुपए जमा करने में, और पंद्रह साल में एक करोड़ करना है। एट के बाद फोर आता है। अब ये फोर जो नंबर है वो है अगला चार साल। अगले चार साल में आपको दूसरा थर्टी थ्री लाख रुपीस जमा हो जाएगा। समझ रहे हो, पहला थर्टी थ्री लाख रुपीस जमा होने में आठ साल लग गए और दूसरा थर्टी थ्री लाख रुपीस जमा होने में सिर्फ और सिर्फ चार साल लगेगा। और इसके बाद जो तीन वाला नंबर है वो है अगला थर्टी थ्री लाख। अगले तीन सालों में आपका अगला तीसरा थर्टी थ्री लाख जमा हो जाए, तो टोटल मिला के लगभग एक करोड़ रुपए जमा हो जाते हैं। इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये की एस I P और पंद्रह सालों तक अगर हर महीने जाती है तो पहले आठ साल में आपको थर्टी थ्री, उसके बाद चार साल और, मतलब बारह साल में thirty three plus thirty three, sixty six, sixty seven के आसपास हो जाएगा। एंड then उसके आगे के तीन साल, मतलब बारह जोड़ तीन, पंद्रह सालों में इसके ऊपर अगेन थर्टी थ्री लाख जोड़ दो तो नाइन्टी नाइन लाख वन करोड़ के आसपास का पैसा आपका बन के तैयार हो जाता है। तो ये होता है अगर आपको ट्वेल्व परसेंट का ही रिटर्न मिल पाएगा आपके इन्वेस्टमेंट पे, तो आप ये फार्मूला के अकॉर्डिंग इन्वेस्टमेंट करके वन करोड़ का टारगेट अचीव कर सकते हो। इतना ही सिंपल है।
अगर आपको लगता है कि 15 मतलब अगर हम स्मॉल कैप मिड कैप के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो डेफिनेटली 15,000 हर महीने इन्वेस्ट करके 15 साल में 1 करोड़ अचीव करना आसान है, हो सकता है। लेकिन मैं अगर सिर्फ इंडेक्स फंड, वो भी लार्ज कैप सेंसेक्स निफ्टी 50 इनके अंदर इन्वेस्ट करके या ब्लू चिप mutual funds के अंदर इन्वेस्ट करके सोच रहा हूँ 1 करोड़ बनाने का, तो मुझे 15,000 हर महीने नहीं, मुझे कम से कम तो इक्कीस बाईस हज़ार रुपये हर महीने जमा करने पड़ेंगे 15 सालों तक, तब जाके 1 करोड़ का कॉर्पस तैयार होगा। इससे हमें ये चीज़ समझ में आती है। उम्मीद है क्लियर हो गया।